नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Dayananda Sagar university. यहाँ PhD admission का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है 2021-2022 के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching related studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है दयानंद सागर का ऑफिशियल वेबसाइट। ये बेंगलोर में लोकेटेड है और ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। तो यहाँ मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो ऊपर मेंशन किया गया है रिसर्च। यहाँ रिसर्च आप थोड़ा सा नीचे आओगे आपको देखने के लिए मिलेगा PhD admission जुलाई 2021। तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो PhD admission का एक डेडिकेटेड पेज यहाँ है और यहाँ मेंशन किया गया है PhD admission जुलाई 2021, admission and eligibility for PhD degree programs. तो हम चलिए एक एक करके देख लेते हैं। Then first admission procedure. Admission procedure क्या है? The number of available seats in the various specialization under different disciplines in published in the link research supervisor list. तो पहले हम इसको देख, इसको हम ओपन कर लेते हैं, इसको हम बाद में देखेंगे। यहाँ सारे के सारे जितने भी सारे जो प्रोग्राम्स है यहाँ डिस्कस किया गया है, तो हम इसको थोड़ा लेट में देखेंगे, पहले इसको हम खत्म कर लेते हैं। यहाँ एडमिशन का प्रोसीजर क्या है सबको पता है, कम से कम मास्टर्स डिग्री होना चाहिए और उसमें कम से कम 55% मार्क होना जरूरी है। तो यहाँ देखिए ये सारे के सारे सेम है। Then Dayananda Sagar university PhD entrance test, यहाँ एडमिशन का प्रोसीजर है। पहले आपका दयानंद सागर का जो एक ओन रिटन टेस्ट होता है ये टेस्ट होगा, उसके बाद आपका वाइवा होगा। और ये जो टेस्ट होगा ये आपका 120 मार्क का टेस्ट होगा और ये जो टाइमिंग है ये 3 घंटे का टेस्ट होगा, ठीक है। और जिन्होंने भी UGC, JRF, CSIR, NET या कुछ भी स्लेट, गेट, सेट दिया है उनके लिए ये एग्जाम्प्टेड है, ठीक है। और इसके साथ साथ जिन्होंने भी टीचर फेलोशिप जिनको भी मिला है ये सारे के सारे एग्जाम्प्टेड है, बाकी स्टूडेंट को ये एंट्रेंस देना पड़ेगा। Then interview कैसे होगा, जो एक्सपर्ट पैनल होंगे उनके साथ आपका इंटरव्यू होगा और उसके बाद फाइनल शॉर्ट लिस्ट होगा। Then duration of the program, ये जो प्रोग्राम है सबको पता है 3 से लेकर 4 साल कम से कम होता है, नहीं तो 6 साल तक। और यहाँ आपको दो प्रकार का मिल जाएगा, एक है फुल टाइम PhD और उसके साथ साथ पार्ट टाइम PhD भी आपको यहाँ मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है, जैसे कि last date for submission of filled application form कब है, 31 जुलाई 2021, ये है इसका लास्ट डेट ऑनलाइन अप्लाई, किसी भी प्रकार अप्लाई करने का, ठीक है। और PhD टेस्ट आपका कब होगा, ये होगा आपका 8/8/2021। और मैं एक चीज़ बता दूं, ये जो एंट्रेंस टेस्ट होगा ये उसका यूनिवर्सिटी में होगा, तो फिजिकली आपको वहाँ जाना पड़ेगा। इन्होंने यहाँ मेंशन किया है, हम भी इसको देखेंगे बाद में।
Then announcement of the list of the candidate who have successfully completed the entrance test, आपका जो लिस्ट आएगा ये आएगा ग्यारह आठ को। Then interview candidate by the expert panel, ये आपका होगा सत्रह से लेकर छब्बीस अगस्त तक, ठीक है। Then announcement of final result, ये आपका अनाउंस हो जाएगा अट्ठाईस आठ को। Then last date for PhD admission आपका छः नौ को आपका लास्ट डेट है। Then PhD admission with late fee, आप चाहो तो लेट फी के साथ भी आप एडमिशन कर सकते हो, ये है तेरह नौ तक, ठीक है। और बाकी आप यहाँ नीचे थोड़ा दिया गया है, आप देख सकते हो, please refer to the PhD regulation. आप यदि PhD रेगुलेशन के बारे में आप जानना चाहते हो, ये एक लिंक दिया गया है, इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके देख सकते हो, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ देखिए कुछ डाउनलोड का लिंक दिया, जैसे कि एंट्रेंस टेस्ट सिलेबस, यहाँ आपको सिलेबस मिल जाएगा एंट्रेंस टेस्ट का। देन यहाँ देखिए और एक दिया गया है क्वेश्चन पेपर पैटर्न। आप यदि क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हो कि किस प्रकार का क्वेश्चन आता है तो आप यहाँ क्लिक करके भी देख सकते हो। देन यहाँ देखिए नीचे मेंशन किया गया है एप्लीकेशन फॉर्म, आप इसको चाहो तो ईमेल कर, यहाँ अप्लाई करने का दो तरीका है। एक, आप चाहो तो इसको डाउनलोड करके आप फिलअप कर, करके हार्ड कॉपी आप भेज सकते हो यूनिवर्सिटी के एड्रेस पे, या आप चाहो तो इसको ईमेल भी कर सकते हो। इसको डाउनलोड करके फिलअप करके इसको स्कैन करके इसको ईमेल कर सकते हो। तो मैं इसको डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये है इसका एप्लीकेशन फॉर्म, आप ये इसको देख सकते हो। इस प्रकार का एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ से आपको मिल जाएगा और इसको आपको डाउनलोड करके इसको फिलअप करना है। इसके बाद आप चाहो तो इसको हार्ड कॉपी यूनिवर्सिटी को भेज सकते हो, नहीं तो आप चाहो तो इसको ईमेल भी कर सकते हो। और ये है इसका लिंक, एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक। देन हम थोड़ा सा ऊपर चलेंगे, फिर से यहाँ से देखेंगे। Then eligibility for the admission, eligibility सबको पता है, कम से कम मास्टर्स डिग्री होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में, वो इंजीनियरिंग हो, साइंस हो, कॉमर्स हो, मैनेजमेंट हो, मेडिकल साइंस, सारे के सारे सब्जेक्ट में कम से कम मास्टर डिग्री होना चाहिए और 55% मार्क्स होना चाहिए। और जो रिजर्वेशन है, जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, उनके लिए कम से कम 50% है, ठीक है। देन यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है, या जो भी एमफिल स्टूडेंट है उनके लिए रिटन टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, वो डायरेक्ट इंटरव्यू में जा सकते हैं। और उसके अलावा जिन्होंने बी टेक किया है या बी किया है या बी एस किया है, वो यदि इंटरेस्टेड है यहाँ करने के लिए, उसका कम से कम 70% मार्क होना चाहिए और 65% जो रिलैक्सेशन मिलेगा जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। देन इंटरडिसिप्लिनरी एरिया में जो भी करना चाहते हो वो भी यहाँ कर सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं। बाकी ट्यूशन फी यहाँ मेंशन किया गया, आप चाहो तो देख सकते हो। Then how to apply, apply करने के लिए यहाँ मेंशन किया गया, आप देख सकते हो। रेस 2500 ये है इसका एप्लीकेशन फ़ी, ठीक है। ये एप्लीकेशन फ़ी आप पे करके आप यहाँ एडमिशन ले सकते हैं। देखिए यहाँ दो तरीका दिया गया है। The filled application form for the PhD entrance test shall be submitted along with the fee of 2500 towards the PhD entrance test and the interview in the form of DD। इसको डीडी बनाना है इन फेवर ऑफ, ये जो एड्रेस दिया गया इसके नाम पर डीडी बना के आपको भेजना है। कौन सा एड्रेस में, यहाँ देखिए एड्रेस दिया गया है, register office, Dayananda Sagar university, innovation campus, Kudlu gate, Hosur road, Bangalore, और ये पिन नंबर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ और एक सेकंड ऑप्शन दिया गया है, scan filled application form can be also be sent to, ये जो ईमेल आईडी दिया गया है इस ईमेल आईडी पे आप भेज सकते हो। और इस ईमेल आईडी पे आपको मेंशन करना पड़ेगा PhD admission जुलाई 2021। तो आपके लिए दो तरीका है। और जब आप ईमेल करोगे, ईमेल करते वक्त आपको देखिए यहाँ मेंशन किया गया है, alternatively the fee of 2500 may also be paid online using the following bank details. यदि आप ईमेल करना चाहते हो तो आपको ये जो एप्लीकेशन फ़ी है ये आपको बैंक का डिटेल्स यहाँ दिया गया है, इस बैंक में आप चाहो तो आप जैसे भी चाहो आप इसको पे कर सकते हो, ठीक है। तो ये है इसका दो प्रकार का तरीका, बाकी कुछ एड्रेस दिया गया आप देख सकते हो। तो अभी चलिए हम इसका देखते हैं जो सीट डिटेल्स, सीट मैट्रिक्स हम इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, कौन से डिपार्टमेंट में कितना सीट्स है। जैसे कि मैंने आपको दिखाया था वीडियो के शुरू में 108 सीट है। यहाँ देखिए डिपार्टमेंट के हिसाब से और आपका जो गाइड है सुपरवाइजर, बीच में आपका रिसर्च एरिया, देन कितने कितने स्लॉट खाली है और कॉन्टैक्ट डिटेल्स। आप चाहो तो डायरेक्ट आपका सुपरवाइजर को कॉन्टैक्ट करके भी आपका जो भी क्वेरी है पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आप चाहो तो इसको पूछ सकते हो। मैं इसको फिर से एक थोड़ा सा हाँ जूम कर लेता हूँ। फर्स्ट डिपार्टमेंट देखिए यहाँ मेंशन किया गया है school of engineering and computer science and engineering. ये डिपार्टमेंट में आप देख सकते हो कितने सारे वैकेंसी है। पहला देखिए एक आपका जो सुपरवाइजर का नाम दिया गया है डॉक्टर श्रीनिवासा ए, इसके अंडर आप ये सारे के सारे सब्जेक्ट लेकर आप PhD कर सकते हो। और इनके साथ जो टोटल सीट अभी जो वैकेंसी है ये है दो, और उसको कांटेक्ट करने का ये नंबर एंड ईमेल आईडी दिया गया है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार आप नीचे आओगे तो आपको और बहुत सारे जो प्रोफेसर है, असिस्टेंट प्रोफेसर, उनका डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएगा। देन आप यहाँ देख सकते हो, मैंने इसको जूम कर लिया थोड़ा सा, हाँ। तो यहाँ अभी देखिए, यहाँ भी school of engineering computer science and engineering, then देखिए school of engineering computer science and technology, school of engineering electronics and communication engineering, then school of engineering electronics and communication engineering, school of engineering mechanical engineering, then ये है aerospace engineering department, then school of engineering physics department, Then ये है केमिस्ट्री डिपार्टमेंट, ये है mathematics department, college of pharmaceutical science and health science, then school of allied health science nursing, then school of allied health science, uh, physiotherapy, then school of basic and applied science, then school of commerce and management. Commerce and management में आप देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट है, accounts, finance, entrepreneurship, finance banking, finance accounting, उसके बाद human resource management, consumer behaviour, branding, mobile computing, marketing, accounting, finance, accounting, marketing, HR, then, uh, medical school of, uh, C D S I M E R, then department of, uh, uh, physiology, then department of, uh, paediatrics, department of, uh, anatomy, then department of, uh, uh, obstetrics, then, uh, gynaecology, department of forensic medicine, department of pharmacology, then community medicine. ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप चाहो तो यहाँ phd कर सकते हो। ये एक ह्यूज सब्जेक्ट है, आप देख सकते हो बहुत सारे डिपार्टमेंट में बहुत सारे वैकेंसी है। तो ये था डिटेल्स, और जो भी आप इंटरेस्टेड हो आप चाहो तो यहाँ phd कर सकते हो, और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो। तो ये था इसका डिटेल्स, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो thank you, all the best.